Hello everybody, welcome to our channel Our Health and Wellness. So today we are going to discuss about soil for class 3 science. करोड़ों साल पहले सॉइल नहीं थी अर्थ पे। अर्थ पर बहुत बड़ी बड़ी चट्टानें थीं, बड़ी बड़ी रॉक्स थीं। सन ने क्या किया, इन सारी ही चट्टानों को हीटअप कर दिया और उसके बाद जब बारिश हुई तो वो ठंडी पड़ गई। तो यही प्रोसेस हज़ारों साल तक चलता रहा चलता रहा, जिससे क्या हुआ कि ये बड़ी चट्टानें छोटी छोटी चट्टानों में कन्वर्ट हो गई। फिर ये छोटी चट्टानें फिर से टूटने लगी और छोटे छोटे सॉइल के पार्टिकल्स बन गए। अगर हम किसी भी रॉक को मैग्नीफाइंग ग्लास से देखेंगे तो हम देखेंगे कि उसमें स्मॉल ग्रेन्स होते हैं अलग अलग कलर्स के। तो ये जो स्मॉल ग्रेन्स होते हैं जो रॉक्स को बनाते हैं, इनको हम मिनरल्स कहते हैं। कुछ रॉक्स सिर्फ एक ही मिनरल की बनी होती हैं, जबकि कुछ रॉक्स बहुत सारी मिनरल्स की बनी होती हैं। कुछ रॉक्स बहुत हार्ड होती हैं, जिसका एग्जाम्पल हो जाता है आपका ग्रेनाइट या फिर डायमंड, जो कि हार्डेस्ट रॉक होता है। कुछ रॉक्स ज़्यादा हार्ड नहीं होती हैं, जैसे कोयला, कोल, और चौक एक सॉफ्ट रॉक होती है जो कि बहुत आसानी से टूट जाती है। जैसे हम देखेंगे ब्लैक बोर्ड पर लिखते हैं तो चौक आसानी से टूट जाती है। अब हम जानेंगे मिट्टी कैसे बनती है। तो जो वाटर और विंड की फोर्स होती है, इसके साथ ही साथ वेदर के जो चेंजेस होते हैं उससे बड़ी बड़ी चट्टानें टूटकर छोटे छोटे टुकड़ों में बदल जाती हैं, जिनको हम सॉइल कहते हैं। अब जो सॉइल अलग अलग जगह पर हम देखते हैं वो अलग अलग कलर की होती है। कुछ मिट्टी हल्के ब्राउन कलर की होगी तो कुछ डार्क ब्राउन कलर की होगी। कहीं कहीं हम रेड कलर की सॉइल देखेंगे और अगर हम इनको टच करेंगे तो इसका फील भी बहुत अलग अलग सा आता है। ये सॉइल कलर में भी डिफरेंट होती हैं, फील में भी डिफरेंट होती हैं, क्योंकि ये अलग अलग रॉक से बनी होती हैं। अब जब एनिमल्स और प्लांट्स डाई आउट कर जाते हैं तो उनकी बॉडी ख़राब हो जाती है और वो मिट्टी में मिल जाती है। तो जो ख़राब प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं तो उनको हम ह्यूमस कहते हैं। ह्यूमस डार्क ब्राउन कलर का होता है और ये प्लांट्स की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। अब हम एक एक्सपेरिमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। हम कुछ मिट्टी गार्डन से उठाएँगे और उसको जार में डाल देंगे। इसके ऊपर कुछ पानी डाल देंगे। इसको ढक्कन से बंद करेंगे और इसको ज़ोर से हिलाएँगे और इस जार को थोड़ी देर रखा रहने देंगे। कुछ मिनट के बाद हम देखेंगे कुछ लेयर्स बन जाती हैं पानी में। सबसे नीचे छोटे-छोटे स्टोन्स हो जाते हैं, उसके ऊपर रेत के ग्रेन्स होते हैं, सैंड के ग्रेन्स होते हैं, उसके ऊपर क्ले होती है और जो ऊपर पानी होता है वो बहुत साफ नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ पार्टिकल्स होते हैं जिनको हम ह्यूमस भी कह सकते हैं।
अब नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट एक्टिविटी की अगर हम बात करें तो कुछ हम मिट्टी लेंगे और उसको एक टीन के डब्बे में रखेंगे, उसके ऊपर ढक्कन लगाएँगे, उसको थोड़ा सा किसी बड़े के सहायता से हीट अप करेंगे। कुछ मिनट के बाद देखेंगे, अगर हम ढक्कन खोलेंगे तो हम देखेंगे कि ढक्कन के अंदर छोटी-छोटी ड्रॉप्स होती हैं पानी की। तो इससे हमें ये पता चलता है कि सॉइल में मॉइस्चर भी होता है। नेक्स्ट एक्टिविटी आती है कि कुछ मिट्टी लेंगे और उसको ट्रांसपेरेंट जार में डाल देंगे जिससे वो आधा भर जाए। अब उसके ऊपर पानी डालेंगे तो जैसे ही हम पानी डालते हैं हम देखते हैं एयर के बबल्स आने लगते हैं। तो इससे ये भी पता चलता है कि मिट्टी में हवा भी होती है। अब हम टाइप्स ऑफ सॉइल के बारे में डिस्कस करेंगे। बेसिकली थ्री टाइप्स की सॉइल होती है। तो अगर हम कभी बीच पर गए हों तो वहाँ पर सैंडी सॉइल होती है, बहुत रफ होती है, अगर हम हाथों में लेंगे तो बहुत खुरदरी सी लगती है। इसके पार्टिकल्स बड़े-बड़े होते हैं और उन पार्टिकल्स के बीच में स्पेस भी काफ़ी ज़्यादा होता है। ये पानी को होल्ड नहीं कर पाती, तो इस तरह की मिट्टी में कम पौधे ग्रो कर पाते हैं। नेक्स्ट आती है आपकी क्ले सॉइल, बहुत स्मूथ होती है, इसके पार्टिकल्स बहुत छोटे-छोटे होते हैं और ये पॉटरी और टॉयज़ बनाने में इस्तेमाल की जाती है। पॉटरी माने मिट्टी के बर्तन बनाने में इस्तेमाल की जाती है, मिट्टी के खिलौने बनाने में इस्तेमाल की जाती है, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होती है और इसको हम किसी भी शेप में चेंज कर सकते हैं। ये मिट्टी काफ़ी स्टिकी होती है और इसमें काफ़ी पानी होल्ड कर पाते हैं। नेक्स्ट आता है लोम। लोम मिक्सचर होता है सैंड और क्ले का। ये एयर और वाटर दोनों को होल्ड कर पाता है। इसमें ह्यूमस भी होता है जिससे इसकी फर्टिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है। तो ये प्लांट्स को ग्रो करने के लिए बेस्ट रहता है। अब आते हैं सॉइल एंड प्लांट्स। तो हम प्लांट्स को सॉइल में ग्रो करते हैं। अलग-अलग प्लांट्स को अलग-अलग सॉइल की ज़रूरत होती है अपनी प्रॉपर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। जैसे अगर हम चावल की बात करें तो वो क्ले सॉइल में बहुत अच्छे से उगता है, या फिर बाजरा की बात करें तो वो सैंडी सॉइल में बहुत अच्छे से उगता है। बाकी कुछ प्लांट्स ऐसे भी होते हैं जो लोम सॉइल में अच्छे से उग जाते हैं। मैन्योर की बात करें तो उसमें काउडंग होता है और डीकेइंग लीव्स होती हैं जो ख़राब हो जाती हैं। तो हम सॉइल को फर्टाइल बना सकते हैं मैन्योर और फर्टिलाइज़र ऐड करके। अर्थवॉर्म्स के बारे में अगर हम बात करें तो ये हमारी सॉइल की क्वालिटी को काफ़ी इम्प्रूव कर देते हैं क्योंकि वो ह्यूमस के फॉर्मेशन में बहुत हेल्प करते हैं। So that's all for the day. Thank you so much.